Hello everyone, welcome to the special night update. एक बज के तीस मिनट हो रहे हैं इस टाइम पे रात के and Elon Musk has started going wild on Dogecoin. आप देख सकते हो डोज कॉइन के अराउंड एक और पंप यहाँ पे इलॉन मस्क ने लाने की कोशिश करी डोज कॉइन को ट्वीट करके। एंड हम सबको पता है कि इलॉन मस्क ने ऑलरेडी क्लेम करा है कि उसके पास इथीरियम है, बिटकॉइन है एंड डोज कॉइन है। तो शिबा इनू वालों को तो उसने वैसे ही साइड कर दिया, लेकिन डोज कॉइन यहाँ पे अच्छा पंप किया है इस ट्वीट के बाद एंड काफ़ी लोग फोमो बाइंग करना स्टार्ट कर रहे होंगे, तो थोड़ा सा संभल के रहना, ठीक है। इलॉन मस्क देता भी है, इलॉन मस्क लेता भी है। तो एम ए से रिजेक्ट हो गया डोज कॉइन एंड टी ए के हिसाब से अभी भी it's trying to climb up, थोड़ा टाइम का ये बेरिश दिख रहा है, बट एम ए सी डी अगर यहाँ चेंज होता है तो हम इसको ये वाला जो ट्रेड लाइन है ये क्लाइंब करता हुआ देखेंगे। एंड इसका टारगेट हम जो देख रहे हैं वो है ज़ीरो पॉइंट थ्री टू सेंट्स। अगर हम इसको कन्वर्ट करें अपने आई एन आर पे तो हम इसका टारगेट जो लेके चल रहे हैं वो है हमारा छब्बीस रुपये के आसपास। तो छब्बीस सत्ताईस रुपये के आसपास अपना सेल ऑर्डर लगा सकते हो। अगर आप वज़ीर एक्स पे ट्रेड कर रहे हो तो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ पे भी लगा सकते हो, वहाँ पे कुछ भी चलता रहता है, तो ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन पे आप लगा सकते हो। छब्बीस तक का रियलिस्टिक टारगेट है, even if a big pump comes, that is it I think. And Elon Musk ने अच्छा खासा ट्वीट करा है, लेकिन जो मार्केट है इस टाइम पे आप देख रहे हो बिटकॉइन थोड़ा सा यहाँ पे शेकी हो रहा है। एंड अगर हम इसको वीकली पे चेकआउट करें तो वीकली पे ये जो कैंडल बन रही है आप देख सकते हो कि ये थोड़ा सा यहाँ पे नॉट लुकिंग दैट गुड, ठीक है। अगर ये कैंडल हमारे पास अच्छा खासा ग्रीन नहीं हुआ, जो कि चार घंटे में होने वाला है, सुबह तक हो चुका होगा, तो एक ऐसी कैंडल के बाद एक और अगर रेड कैंडल बनती है तो that is not good. And हम इसको weekly support that is fifty six five hundred पे शायद देखें। That is why risk manage करके चलें अपना। हमने आपको लाइव पे भी बताया कि जो भी आप लॉन्ग लेते हो लेवरेज अपना कम रखना, लेवरेज अपना संभाल के चलना, क्योंकि काफ़ी रिस्क है मार्केट में। हम देख रहे हैं रैंडमली कुछ कॉइन्स यहाँ पे पंप कर रहे हैं, उसका मतलब है कि मार्केट में जो पैसा है वो इधर उधर घूम रहा है, पैसा इधर उधर जा रहा है, यहाँ से वहाँ। जो टोटल टू है वो धीरे धीरे क्लाइंब कर रहा है। टोटल टू जिसको नहीं पता है वो है सारा का सारा क्रिप्टो मार्केट में जितना पैसा है, अगर हम बिटकॉइन को हटा दें तो दैट इज़ वन पॉइंट फोर ट्रिलियन के आसपास, एंड जो टोटल है वो टू पॉइंट फाइव पे है। तो यहाँ पे जो टोटल्स है, मतलब जो मार्केट में पैसा है वो इतना नहीं है, मतलब इतना चेंज नहीं हो रहा है, इतना बेयरिश नहीं है जितना इस टाइम पे बिटकॉइन है। इसका मतलब पैसा है मार्केट में एंड वो पैसा क्या है इधर उधर जा रहा है, it's not going into a single coin या फिर पूरे मार्केट पे इवेंचुअली नहीं बढ़ रहा है। हम देख रहे हैं कि कुछ कुछ कॉइन्स अचानक से पंप कर जा रहे हैं, जैसे कि ए आर पंप किया, तो ऐसी चीज़ें अभी मार्केट में हमें देखने को मिल रही हैं। That is overall a decent sign, that is not bearish. And fifty six point five से फिफ्टी सेवन के आसपास भी अगर आप देखते हो बिटकॉइन को तो ज़्यादा सरप्राइज़ नहीं होना है हमें। हमने आपको रिस्क मैनेज करने के लिए ऑलरेडी बोल दिया है। ऑल्दो मेरा पर्सनल जो एक्सपेक्टेशन है बिटकॉइन से इस टाइम पे वो कुछ इस तरीके से है कि we might see a short dump and then a good pump to sixty one sixty two के रीजन्स।
बट कुछ पक्का नहीं कहा जा सकता है, इसलिए हमने आपको फ्यूचर्स करने से मना किया है। बट इलॉन मस्क ने जो डोज कॉइन का पंप स्टार्ट कर दिया है, that's why we are holding Dogecoin in our one of the largest holding में हमारा डोज कॉइन है। थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुक करते हुए हम डोज कॉइन को लेके जा रहे हैं। तो यहाँ पे अच्छा खासा पंप हम देखने को मिल रहा है। I hope you guys are not FOMOing in. Elon Musk के ट्वीट के बाद नहीं, उससे पहले बाई करा करो डोज कॉइन एंड डिप्स पे उसको थोड़ा थोड़ा करके उठाते हुए चलो। Same goes with W R X token. तो this was a quick night time update. अच्छी लगी होगी तो यार लाइक कर देना, वीडियो को पूरा देखने के लिए शुक्रिया, एंड नए हो चैनल पे तो पक्का सब्सक्राइब करना। रात रात तक हम आपके लिए जाग के अपडेट्स दे रहे हैं। Thank you for watching, I hope you have a good night.